Hello students, today we are with a new topic that is modern trends in plant systematics. आज हम लोग प्लांट सिस्टमेटिक्स के अंतर्गत या प्लांट क्लासिफिकेशन के अंतर्गत या प्लांट टैक्सोनॉमी के अंतर्गत इंफॉर्मेशन जो गैदर किया जाता है उसका यूटिलाइजेशन किस तरह से हम लोग करते हैं, प्लांट्स के आइडेंटिफिकेशन के साथ साथ उसके रिलेशनशिप को इस्टेब्लिश करने में कहाँ तक हम लोग इसको इंफॉर्मेशन को यूज़ करते हैं, यूटिलाइज करते हैं, इसकी चर्चा करेंगे। और ये, ये आप मान के चलिए कि this is the introductory discussion on modern trends. Plant का क्लासिफिकेशन या प्लांट्स का आइडेंटिफिकेशन की एक लंबी हिस्ट्री है जिसका डिस्कशन हम लोगों ने पिछले क्लासेस में किया है। प्लांट्स को जैसे कि हम लोग जानते हैं कि for the first time Theophrastus ने एक एस्टेब्लिश्ड क्लासिफिकेशन दिया था और उन्होंने हैबिट्स के आधार पर प्लांट्स को क्लासीफाई किया था। Although it was a very simple classification, but ये एक इम्पॉर्टेंट ब्रेक थ्रू था इन प्लांट साइंसेस। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि प्लांट्स को उन्होंने केवल चार ग्रुप्स में बांटा था, herbs, under shrubs, shrubs and trees. और फिर उस समय के बाद एक लंबी हिस्ट्री है प्लांट्स को क्लासिफिकेशन का, आइडेंटिफिकेशन का, एंड आज के दिनों में प्लांट्स के <clears throat> relationship establish करने का की कोशिश की जाती है। रिलेशनशिप का आधार है इवोल्यूशनरी एस्पेक्ट को डिस्कस किया जाता है। तो शुरू के दिनों में जो भी साइंटिस्ट थे, जो भी टैक्सोनॉमिस्ट थे, उन्होंने प्लांट्स को केवल आइडेंटिफिकेशन और क्लासिफिकेशन तक ही सीमित रखा। थियोफ्रास्टस ने क्लासीफाई किया प्लांट्स को, बहुत सिंपल क्लासिफिकेशन था। जानकारी के, के अवेलेबिलिटी पर या जितनी जानकारी जिस समय रहती है, रही है उसके आधार पर प्लांट्स को क्लासीफाई किया गया। थियोफ्रास्टस का एज आप जानते हैं कि आज से लगभग 2300 इयर्स पहले उन्होंने प्लांट्स को क्लासीफाई किया था। उनका एज था 370 टू 287 बीसी।
और इस तरह से क्लासिफिकेशन प्लांट्स का लोग साइंटिस्ट या टैक्सोनॉमिस्ट करते आए। लीनियस ने बहुत सारी चीज़ें प्लांट क्लासिफिकेशन या प्लांट टैक्सोनॉमी को दिया उन्होंने। लीनियस के एज आप जानते हैं 1707 टू 1778 एडी रहा है। मतलब 2000 ईयर तक प्लांट्स को क्लासीफाई किया गया on the basis of one और फ्यू कैरेक्टर्स। बट लीनियस ने बहुत सारी चीज़ें प्लांट टैक्सोनॉमी को उन्होंने दी और उन्होंने बताया कि प्लांट्स को कई कैरेक्टर्स के आधार पर क्लासीफाई किया सकता है। Although he adopted the floral characters as the basis of his classification. तो ये सारे क्लासिफिकेशन को हम लोग जैसा जानते हैं कि आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के अंतर्गत रखा जाता है। देयर आफ्टर नेचुरल क्लासिफिकेशन आया। नेचुरल क्लासिफिकेशन में बेंथम हुकर का नाम बहुत प्रोमिनेंटली लिया जाता है और उन्होंने बहुत अच्छा क्लासिफिकेशन दिया और उनके क्लासिफिकेशन का भी आधार था प्लांट्स को आइडेंटिफिकेशन एंड डिफरेंट ग्रुप्स में बांटना on the basis of characters. But he took so many characters in classifying the plants. Plants में जितनी भी कैरेक्टर्स अवेलेबल थे, जितनी भी जानकारी थी, उन सारे कैरेक्टर्स उन्होंने लेकर प्लांट्स को क्लासीफाई किया। And this was the phase of natural system of classification. लेकिन उसके बाद के जो साइंटिस्ट थे उन्होंने प्लांट्स को केवल क्लासीफाई ही नहीं किया, बट उन्होंने प्लांट्स के रिलेशनशिप को इस्टेब्लिश करने की कोशिश की। So as their knowledge about plant increase, they realize that plants possess certain interrelationship. तो कहने का अर्थ यह है कि साइंटिस्ट या टैक्सोनॉमिस्ट ने जैसे ही समझा कि प्लांट्स को केवल क्लासीफाई नहीं किया जा सकता, करना ही काम नहीं है, बल्कि उनके रिलेशनशिप को भी बताना चाहिए, बता, रिलेशनशिप को भी डिस्कशन में लाना चाहिए। And thereafter taxonomist concentrated upon to detect the interrelationship among the plants and formulated systems of classification which could project the probable relationship among the known taxa. और इस तरह से ग्रेजुअली इंफॉर्मेशन को गैदर किया गया, डिफरेंट सोर्सेज से इंफॉर्मेशन को गैदर करने की कोशिश की गई। और इसी क्रम में जब इंटर रिलेशनशिप की बात आने लगी तो एक मेजर ब्रेक थ्रू, जैसा कि हम लोग जानते हैं, in the form of theory of evolution आया। एंड चार्ल्स डार्विन ने 1859 में अपनी थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन को प्रोमोलगेट किया, दुनिया के सामने लाया और उन्होंने एविडेंस के आधार पर यह बताने की कोशिश की कि इवोल्यूशन ऑफ लाइफ जो है वो नेचुरल सिलेक्शन के आधार पर हुआ है, from simple to complex organism. तो नेचुरल सिलेक्शन पर उन्होंने बहुत एम्फेसिस दिया और उनकी theory of evolution is based on natural selection. उसी समय में अल्फ्रेड वैलेस को भी आप देखिए, अल्फ्रेड वैलेस भी उसी समय में उनकी भी थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन आई। उन्होंने में, उन्होंने भी उसी तरह की थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन को दिया। And both the theories were presented at London Linnean Society. और इस पर काफ़ी डिस्कशन होने के बाद इस थ्योरी को लोगों ने एक्सेप्ट किया। एंड उस समय के बाद from that time taxonomists started to investigate which characters are primitive and which consi-, which characters are can be considered as advanced characters. तब उन्होंने ये सोचा कि अब हम प्रिमिटिव एंड एडवांस कैरेक्टर को, को जानने की कोशिश करेंगे और इसी क्रम में उन्होंने इंफॉर्मेशन डिफरेंट सोर्सेज से कलेक्ट करना शुरू कर दिया। लेकिन हम लोग अगर टैक्सोनॉमी या प्लांट सिस्टमेटिक्स को अगर, अ, डिवाइड करेंगे तो इसको दो एरा में डिवाइड किया जा सकता है। One is pre Darwinian and another one is post Darwinian. Pre Darwinian में हम लोग क्या करते थे, टैक्सोनॉमिस्ट क्या करते थे, plants were studied, classified, but there was no scientific idea as to how they have originated. केवल क्लास प्लांट्स को आइडेंटिफिकेशन, उनका क्लासिफिकेशन करना, वो अपना टैक्सोनॉमिस्ट समझते थे कि यही this is the only work for the plant systematics. उन्होंने लेकिन वो और प्लांट्स के ओरिजिन को डिस्कस नहीं किया करते थे। लेकिन पोस्ट डार्विनियन के जितने भी साइंटिस्ट थे, in addition to the identification and classification of plants, they concentrated to draw information from different sources and try to establish a relationship, that is evolution aspect को उन्होंने डिस्कस करना शुरू किया on the basis evolutionary theory जो डार्विन की उनको उसको उन्होंने अपने सामने रखकर प्लांट्स को क्लासीफाई करना शुरू किया। एंड उसके बाद के जितने भी साइंटिस्ट आए, जितने भी टैक्सोनॉमिस्ट आए, उन्होंने फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को दिया, जिसमें उन्होंने प्लांट्स के इंटर रिलेशनशिप, उनके इवोल्यूशनरी एस्पेक्ट को डिस्कस किया। But it was not, but it was not so easy.
So in order to establish relationship, the post-Darwinian taxonomists tried to represent synthesis of data from all areas of plant science, such as anatomy, genetics, physiology, paleontology, chemistry. These are some of the branches. There are many more branches जहाँ से इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया गया और डिफरेंट ब्रांचेस से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके उसके रिलेशनशिप को, इसके एवोल्यूशनरी एस्पेक्ट को प्लांट्स सिस्टम systematics में ऐड किया गया। सो, एक डिफरेंट अप्रोच प्लांट सिस्टमेटिक का शुरू हुआ और this is the and this is the concern of modern, modern system, modern systematics, modern systematics का यही ट्रेंड्स रहा। और इसी के आधार पर बाद के साइंटिस्ट जितने भी आए, पोस्ट डार्विनियन फेज के जितने भी साइंटिस्ट आए, उन्होंने इस चीज़ को कैरी, कैरी आउट किया। So the plant systematic enter a new phase of phylogenetic classification which reflect relationship between organisms. दो ऑर्गेनिज्म्स के बीच में क्या रिलेशनशिप हो सकता है, दो फैमिलीज के बीच में क्या रिलेशन होता है, मीन्स दो टैक्सा के बीच में क्या रिलेशनशिप हो सकता है, इसको इस्टेब्लिश करने की कोशिश की गई। एंड उस आधार पर एक फाइलोजेनेटिक ट्री भी तैयार किया गया। हम जान, जैसा कि हम लोग ने क्लासिफिकेशन में पढ़ा है कि फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में कि जितने भी scientist phylogenetic system of classification जिन लोगों ने प्रमोट दिया, उन्होंने एक फाइलोजेनेटिक ट्री भी तैयार किया एंड एवोल्यूशन एस्पेक्ट को अपने सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन का पार्ट बनाया। और उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि एक कॉमन एंसेस्टर से प्लांट्स का इवोल्यूशन किस तरह से हुआ है, प्लांट्स कैसे इवॉल्व हुआ है, इसको उन्होंने अपने सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में अडॉप्ट किया। So in addition to the characterization, classification, they added another thing, that is the phylogenetic concept या phylogenetic evolutionary aspect in the classification. लेकिन ये, ये सारी चीज़ उन्होंने इस्टेब्लिश किया, उन वो अपनी स्टडी को, को थोड़ा एनालाइज किया, उन्होंने इंफॉर्मेशन मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी, जेनेटिक्स और बहुत सारे सोर्सेज से इंफॉर्मेशन गैदर किया। And within, within the last few decades, आज के, आज के दिनों में या पिछले कुछ सालों से ये देखा गया है कि प्लांट टैक्सोनॉमिस्ट वो इंफॉर्मेशन गैदर करने लगे they from, from new sources, modern techniques जैसे आई, जैसे मॉडर्न टेक्निक्स के आधार पर उन्होंने बहुत सारे इंफॉर्मेशन गैदर किया, particularly information from the chromosome structure, DNA sequences and genome structure से उन्होंने भी इंफॉर्मेशन किया है। माने इंटरनल स्ट्रक्चर के फिर और भी ज़्यादा और भी और इंटरनल स्ट्रक्चर के साथ साथ उन्होंने जेनेटिकल एस्पेक्ट को भी अपने स्टडी में कवर अप किया और डीएनए सीक्वेंसिंग, सीक्वेंसिंग के आधार पर उन्होंने प्लांट्स को, को के रिलेशनशिप को इस्टेब्लिश करने की कोशिश की गई।
एंड इसको हम लोग मॉलिकुलर टैक्सोनॉमी के नाम से भी जानते हैं। This is all, this is called molecular taxonomy. And data obtained from this study are compared with those obtained from other tools of taxonomy. जो दूसरे, अ, टूल से, जो डिफरेंट जैसे, अ, मॉर्फोलॉजी या एनाटॉमी से जो इंफॉर्मेशन है उसको भी साथ साथ में कंबाइन करके उन्होंने, अ, एक, अ, तैयार करने की कोशिश की। फाइ-, एक फाइलोजेनेटिक इंटर-, इंटरप्रिटेशन उन्होंने दिया, जिसको कि क्लैडिस्टिक एनालिसिस के नाम से हम लोग जानते हैं। Cladistic actually it is an approach to biological classification in which organisms are categorized in groups. Groups का मतलब clades, based on the most recent common ancestor. And this is the most commonly used method to classify organisms. और इस तरह से मॉडर्न आज के युग में जो भी साइंटिस्ट या जो भी टैक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन देते हैं वो सारे मॉडर्न टैक्सिंग्स को अपने अडॉप्ट करते हैं प्लांट्स को, not only classification, identification and classification, but in establishing the relationship among the taxa. So in conclusion, we can see plant systematics as a branch of science is not only concerned with the identification and naming of plant, but it tries to establish all types of relationship among living organisms. ये केवल क्लासिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन ही नहीं है, बट प्लांट सिस्टमेटिक बहुत इवॉल्व कर चुका है और प्लांट्स के डिफरेंट रिलेशनशिप को भी इस्टेब्लिश करने की कोशिश की जाती है। Also it concerns with the with utilizing these relationship as the basis for systems of classification. Plant taxonomy with its related studies on plant exploration, floristic, phylogenetics and phytogeography is a vibrant and rapidly advancing discipline and one that is of great practical relevance in the race against time to document, understand, conserve and utilize the world's diminishing stock of botanical diversity. तो इस तरह से हम देखते हैं कि प्लांट सिस्टमेटिक्स एक वाइब्रेंट ब्रांच के रूप में इवॉल्व किया है और वो प्लांट्स साइंस के डिफरेंट ब्रांच तक पहुंच चुका है और ऑलमोस्ट ऑल ब्रांच से इंफॉर्मेशन गैदर करे प्लांट्स को एक नया ट्रेंड्स, एक नई सोच दोनों ने प्लांट सिस्टमेटिक्स के अंदर डाली गई है और इसी को हम लोग कहते हैं modern trends in plant classification और in modern trends in plant systematics. So thank you very much.